हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है main groups of microorganisms, virus, bacteria and fungi. यानी Microorganisms के जो बड़े ग्रुप्स हैं जिसमें कि Virus, Bacteria और Fungi शामिल हैं, इसके बारे में हम अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो Microorganisms कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं? Microorganisms छोटी छोटी लिविंग थिंग्स को कहा जाता है। माइक्रो का मतलब होता है टाइनी, यानी बहुत छोटी छोटी, और ऑर्गेनिजम्स का मतलब है लिविंग थिंग्स, यानी जानदार अशिया। कि इनको देखने के लिए एक ख़ास किस्म के सॉरी एक ख़ास किस्म की मशीन की ज़रूरत होती है जिसको कहा जाता है माइक्रोस्कोप। तो इन लिविंग थिंग्स को, जिनको Microorganisms कहा जाता है, इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। और मेन ग्रुप्स की अगर बात की जाए कि Microorganisms के कौन-कौन से ग्रुप्स होते हैं, तो Microorganisms को क्लासीफाई किया जाता है। क्लासीफाई का मतलब होता है ग्रुप्स में तकसीम करना। तो इनको कितने ग्रुप्स में तकसीम किया जाता है या क्लासीफाई किया जाता है, इनको तकसीम किया जाता है तीन ग्रुप्स में। तो वो कौन-कौन से ग्रुप्स हैं? उन ग्रुप्स में शामिल हैं वायरसेस। तो वायरसेस को हम यहाँ पे एक तस्वीर की मदद से भी देख लेते हैं कि ये किस तरह के छोटे-छोटे जानदार होते हैं। तो इस तस्वीर में हमें जो लिविंग ऑर्गेनिज्म नज़र आ रहा है उसका नाम है Virus. तो Virus इस तरह के छोटे-छोटे Microorganisms होते हैं। तो ये तो था एक ग्रुप Microorganism का। अब Microorganisms का जो सेकंड ग्रुप होता है उसका नाम है Bacteria. तो वायरसेस की तरह Bacteria भी छोटे-छोटे से लिविंग ऑर्गेनिजम्स या लिविंग थिंग्स होती हैं, लेकिन ये साइज में Virus से थोड़े बड़े होते हैं। और Microorganisms का तीसरा ग्रुप, तो तीसरा ग्रुप होता है Fungi का ग्रुप। अब अगर Fungi के ग्रुप में जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उसकी बात की जाए तो Fungi में कुछ ऑर्गेनिजम्स या कुछ टाइप्स ऐसी होती हैं Fungi की जिनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत नहीं पड़ती, जबकि कुछ ऑर्गेनिजम्स या हम यूं कहें कि Fungi की कुछ टाइप्स ऐसी होती हैं जो वायरसेस और Bacteria की तरह माइक्रोस्कोपिक होती हैं, यानी उनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। जैसे यहाँ पे हम जो Fungi की टाइप देख रहे हैं तो ये हमें माइक्रोस्कोप के नीचे नज़र आ रही है। तो इस तरह से Microorganisms के जो तीन ग्रुप्स बनते हैं उनके नाम हैं वायरसेस, Bacteria एंड Fungi.
तो आज की वीडियो में हम main groups of microorganisms में से वायरसेस के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो Virus का जो लफ्ज़ है इसका मतलब होता है पॉइजन। पॉइजन किसे कहते हैं? जहर को। यानी ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं। तो वायरसेस क्या करते हैं? लिविंग थिंग्स या जानदार अशिया जैसे कि ह्यूमंस हैं जिन्हें इंसान कहा जाता है, एनिमल्स हैं जिन्हें जानवर कहा जाता है और प्लांट्स वगैरह हैं जिन्हें पौधे कहा जाता है। तो ये जो लिविंग थिंग्स हैं इनके लिए Virus पॉइजन का काम करता है, क्योंकि जब ये Virus यानी Virus की जो मुख्तलिफ किस्में हैं वो ह्यूमंस, एनिमल्स या प्लांट्स की बॉडी या जिस्म में दाखिल हो जाएं तो उनमें मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों की वजूहात बनते हैं। तो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स जिनको हमने तकसीम किया था तीन ग्रुप्स में, जिन्हें वायरसेस, Bacteria और Fungi के ग्रुप में तकसीम किया था, तो इन सब में से जो सबसे छोटे Microorganisms हैं वो कौन से हैं? वो हैं वायरसेस। तो ये इतने छोटे होते हैं कि इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन जैसे हमने वीडियो के स्टार्ट में सिंपल माइक्रोस्कोप दिखाई थी उससे ये ऑर्गेनिजम्स नज़र नहीं आते। तो इनके लिए एक ख़ास किस्म की माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है जिसको कहा जाता है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। इस तरह से ये छोटे-छोटे जानदार इस तरह की माइक्रोस्कोप जिसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप कहा जाता है उसकी मदद से देखे जा सकते हैं। और जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि ये स्मॉलेस्ट Microorganisms होते हैं, यानी जो Microorganisms का दूसरा ग्रुप है Bacteria, उससे ये हजार गुना छोटे होते हैं। और अगर इसके स्ट्रक्चर की बात की जाए, स्ट्रक्चर यानी बनावट के, ये जो छोटे-छोटे लिविंग थिंग्स होते हैं तो इनकी जो बॉडी होती है तो इनमें यानी इनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है तो उसमें कौन-कौन से हिस्से पाए जाते हैं इसको देख लेते हैं हम। तो अगर हम यहाँ पे देखें, हमें धागे की तरह की जो चीज़ नज़र आ रही है वो है डीएनए या आरएनए। अब डीएनए या आरएनए क्या चीज़ है? ये है हेरिडिटी मटेरियल यानी विरासती मादा। तो विरासती मादा किसे कहा जाता है? विरासती मादा या हेरिडिटी मटेरियल वो चीज़ होती है जिसकी वजह से खुसूसियात वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल होती हैं। तो खुसूसियात का वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल होना, जिसे हेरिडिटी या विरासत कहा जाता है, यहाँ पे हम एक और तस्वीर की मदद से समझ लेते हैं। यहाँ पे हम देख रहे हैं ह्यूमन बीइंग्स हैं, यानी इंसान हैं और उनके बच्चे हैं। तो बच्चों की जो कुछ खुसूसियात जैसे कि बालों का रंग है या कलर है, बच्चों का जो कलर होता है वो अपने वालिदैन में से किसी एक पे जाता है, यानी कुछ खुसूसियात जो होती हैं वो वालिदैन से मिलती जुलती हैं। तो ये जो खुसूसियात मुंतकिल होती हैं वालिदैन से बच्चों में, इसको कहा जाता है हेरिडिटी। और हेरिडिटी जो मटेरियल होता है, जिस मटेरियल की वजह से ये खुसूसियात मुंतकिल होती हैं, वो होता है या तो होता है डीएनए या होता है आरएनए। तो यहाँ पे वायरसेस की अगर हम बात करें तो Virus क्योंकि बिल्कुल सिंपल छोटे छोटे लिविंग थिंग्स होते हैं, तो इनकी बॉडी के अंदर इस तरह के सिंपल स्ट्रक्चर होते हैं। यहाँ पे ये वाला जो दरमियान में ये धागे की तरह की चीज़ है, ये क्या है? हेरिडिटी मटेरियल, जिसको डीएनए या आरएनए कहा जाता है। यानी कुछ किस्में ऐसी होंगी Virus की जिसमें कि डीएनए पाया जाएगा, जबकि कुछ किस्में ऐसी होंगी जिसमें कि सिर्फ आरएनए पाया जाएगा। तो दरमियान में यहाँ पे या डीएनए मौजूद होता है या आरएनए मौजूद होता है। और इस डीएनए या आरएनए के बाहर इर्द गिर्द यहाँ पे प्रोटीन का एक कोट या एक तह मौजूद होती है, तो इसे कहा जाता है प्रोटीन कोट, जो कि डीएनए या आरएनए के इर्द गिर्द मौजूद होती है। तो इस तस्वीर में प्रोटीन कोट कहाँ पे है? ये वाली जो हमें तह नज़र आ रही है, ये क्या है? प्रोटीन से बनी हुई एक लेयर या तह, जो कि डीएनए और या आरएनए की हिफाजत कर रही है। तो ये तो है बेसिक स्ट्रक्चर, यानी जो सारे वायरसेस हैं उनमें ये हिस्से पाए जाते हैं। लेकिन मुख्तलिफ़ किस्म के जो वायरसेस होते हैं वो एक दूसरे से मुख्तलिफ़ होते हैं, यानी उनके साइज़ भी मुख्तलिफ़ हो सकते हैं, उनकी शेप्स भी मुख्तलिफ़ हो सकती हैं और उनकी स्ट्रक्चर या बनावट है वो भी मुख्तलिफ़ हो सकती है। और क्योंकि Virus का मतलब ही पॉइजन होता है, यानी ये लिविंग थिंग्स में डिजीज़ कॉज करती है, तो अगर हम ह्यूमन बीइंग्स की बात करें तो ह्यूमन बीइंग्स या इंसानों में भी ये इम्पोर्टेंट बीमारियों की वजह बनता है, जैसे कि पोलियो है और इन्फ्लुएंजा, जिसे फ्लू भी कहा जाता है या नज़ला भी कहा जाता है। और पोलियो क्या है? पोलियो एक जिस्मानी माजूरी है, जैसे कि इस तस्वीर में एक पोलियो का मरीज़ दिखाया हुआ है जिसमें कि इसकी टांग मुतासर है। तो इसी तरह से मुख्तलिफ़ किस्म की और भी बीमारियां होती हैं जो कि वायरसेस की वजह से होती हैं।
तो जब एक Virus किसी लिविंग थिंग्स की बॉडी के ऊपर अटैक करता है, यानी हमला करता है, जैसे कि हम यहाँ पे एक और तस्वीर अपने सामने ले आते हैं और इस तस्वीर की मदद से समझते हैं कि Virus किस तरह से अटैक करता है और किस तरह से एक बॉडी के अंदर दाखिल होता है। तो सबसे पहले तो Virus क्या करता है कि एक जो लिविंग थिंग है, चाहे वो प्लांट है, एनिमल है या ह्यूमन बीइंग है, तो उसके जिस्म के साथ कांटेक्ट में आएगा, यानी करीब आएगा। और तो एक दफ़ा जब Virus बॉडी के अंदर दाखिल हो जाता है, जैसे यहाँ पे दिखाया हुआ है कि ये Virus है और ये एक बॉडी है, या हम कहें कि ये एक लिविंग थिंग की या लिविंग ऑर्गेनिज्म के जिस्म का वो हिस्सा है जहाँ से Virus अंदर दाखिल हो रहा है। तो Virus क्या करेगा, एक जो लिविंग थिंग की अंदर जब दाखिल होगा तो उसमें अपना नंबर इंक्रीज करेगा, यानी तादाद में ज़्यादा होता जाएगा। और तादाद में जो ज़्यादा होना है, यानी अपने जैसे ऑर्गेनिज्म जब बनते हैं तो इस प्रोसेस को रिप्रोडक्टिव प्रोसेस कहा जाता है। तो जब Virus अपने जैसे और ऑर्गेनिजम्स बना लेगा तो वो वाला जो स्टेज होगा उसमें वो बीमारी होगी, यानी वो ख़ास बीमारी होगी जो कि एक Virus की वजह से होती है। और वो ऑर्गेनिज्म जिसके ऊपर Virus अटैक करता है, चाहे वो प्लांट हो, एनिमल हो या इंसान हो, और वहाँ पे अटैक करके अपना नंबर ज़्यादा करता है, तो उस ऑर्गेनिज्म को कहा जाता है होस्ट, यानी मेज़बान। तो यहाँ पे ये वाला जो है, ये हमें बड़े वाला जो नज़र आ रहा है, ये क्या है? होस्ट का सेल। सेल क्या होता है? वो छोटा हिस्सा जो कि जब ज़्यादा सारे मिलके एक पूरा ऑर्गेनिज्म बनाते हैं तो उस सबसे छोटे हिस्से को कहा जाता है सेल। और ये क्या है? ये वायरसेस हैं। तो ये क्या है? ये Virus है और ये है होस्ट सेल। तो इस तरह से Virus ऑर्गेनिजम्स के ऊपर अटैक करके उनमें बीमारियों की वजह बनता है। और मुख्तलिफ वायरसेस को मुख्तलिफ नाम कैसे दिए जाते हैं? तो Virus को नाम दिया जाता है बीमारी की बुनियाद पे, यानी Virus जिस बीमारी की वजह बनता है तो उसके की बुनियाद पे उस Virus को नाम दे दिया जाता है। मिसाल के तौर पे वो Virus जो कि पोलियो की वजह बनेगा, यानी पोलियो जिस बंदे को होगा तो वो किस Virus की वजह से होगा? वो होगा पोलियो Virus की तरह, सॉरी पोलियो Virus. तो यहाँ पे इस तस्वीर में हमें जो Virus नजर आ रहा है वो है पोलियो Virus. और पोलियो क्या है? एक जिस्मानी माजूरी जो कि इस Virus की वजह से होती है। तो आज हमने पढ़ा main groups of microorganisms, जिसमें कि हमने डिटेल से पढ़ा वायरसेस के बारे में।